सलाम वाले रुपूम भाई जान कैसे हैं आप सब भाई जान आज नहीं आप लोगों को हमारे मुर्गी के और हमारे इस पांच बच्चे से लेके आए और चार बच्चे पहले से खड़े वे थे और एक मुर्गी जो है ना नीचे नों को पर बैठी वे जिसका एक बच्चा निकल कर आ गया और उसको हमने ना यहां अलग करके खड़ा कर दिया अगर भाई हम लोग उसको अलग नहीं करते ना तो व को दो चूबड़ी तो पास न को खड़ी रहती है बड़ी मुशबध है वाई अपने बच्चों से इसस मुआ explor को जिए इस बच्चे न ही आ नहीं अपने बच्चों से इस अमा को ठीश काफी ज्यादा बच्चे हैं जो यहां पर इस वाली के अंदर खड़ेंगे यहां पर कराची के अंदर ना काफी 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 ज्यादा गर्मी हो रही है जिसकी वज़ा से हमारी मेरी खुझ की आप आलत देख लें अभी अभी मैं उस बच्चे को सिर्फ छोड़ने के लिए उ मुलके मेरी मुल्गया बच्चा है भाठी काफी ज्यादा कर लादा पानी काफी ज्यादा कर रहा है कमीनों पुपों कमीनों यह पानी बिर पीने के लिए तुम्हारे पैर दोने लो नहीं है समझे चलो निकले इस जबार निकले पानी सारा का सारा कर गया इनने गंदा तो किस पानी को बिराते हैं हम लोग यहां पर और इसके अंदर ना हम लोग ताजा पानी रख देंगे मैं स्रीव आप लोगों को ना यह मुर्गी के बच्चे दिखाने के लिए था और काफी जादा जॉलिम बत्तियां भी देखा था किस तरह से मुझे काट लिया था इन बच्चों ने भाई इसके इलावा ना मैं आपको एक और चीज दिखाता हूं बहुत ही प्यारी कांदे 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 वह यह रहे भाई मैं काफी जादा डर गया था भाई क्योंकि इस के अंदर हमारे बहुत एक्सेंपेंसिव बहुत प्यारों और बहुत ही खूबसुरात मुर्गी और मुर्गा खड़े वे थे जो मुझे नजर नहीं आ रहे थे लेकिन इस कोने के अंदर बैठे वे देखें यह हैं इसके के पीपर वाइट बिल्कुल वाइट हीरा का जोड़ा मुर्गी और मुर्गा जैसी में केज के पास है तो मुझे नजर नहीं है इसी वाज़े से मैं काफी ज़्यादा डर गया था यार कि कहीं घुम तो नहीं हो गया क्योंकि परोस में भी काफी ज़्यादा लोग रहते ना जर लगता है यार समझा करें तो चलो अब हम नीचे चलते हो नीचे जो हमारी मुर्गी अंड़ों को बैठी है ना वह मुर्गी में आप लोगों को दिखा देता हूं यहां पर भाईजान बैठी है हमारी वह मुर्गी जिसका हम लोग बच्चा चोरी करकर उपर ले गए है वह बाई तुमारा बच्चा जो है ना हमने उपर बहुत ही सेफ और बहुत ही अच्छे लोगों के साथ खड़ा गए जहां पर वह बहुत ज्यादा खुश रहेगा तुमारे साथ रहता अकेला रहता तो वह परेशान लहता अभी हमने उसको चार-पांच दोस्तों के साथ याब वह काफी ज़्यादा खुश रहेगा और यह वाला हमारा प्रवा्मृगा देखें इस भी चारे को एदोस्तो लकवा हो गया आप लोग दूआ करें कि हमारे इस मुर्गे का लकवा जल से जल ठीक हो जाए पंदरह बीश दिनों से हम लोग इस मुर्गे का इलाज कर रहे अगर कोई निया कोई और मुर्गात हो तो अब तक मैं इसको जिबा करके खा के धकार ले चुका होता तो यह थी दोस्तो हमारी चोटी जी वीडियो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजिएगा और प्यारा सब कमेंट लाजमी छोड़ दीजिएगा अलाफिस दोस्तो